Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए दोस्तों, आज के करंट अफेयर पढ़ते हैं, यानी कि आज है 7 अगस्त। वैसे 7 अगस्त को मनाया जाता है हरियाली तीज का त्यौहार। हर साल नहीं, इस बार 7 अगस्त को पड़ रहा है हरियाली तीज का त्यौहार। 7 अगस्त को ही हम जेवलिन थ्रो डे सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि 7 अगस्त 2021 को नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो में गोल्ड जीता था। इस बार भी बहुत ज़्यादा उम्मीद है जेवलिन थ्रो में गोल्ड आए हमारे पास में। के अलावा विनेश फोगाट के लिए भी आप दुआ कर सकते हैं, हम सब दुआ कर सकते हैं, क्योंकि सिल्वर मेडल तो उनका पक्का है ही है, कंफर्म है सिल्वर मेडल तो उनके पास आना, लेकिन के साथ साथ गोल्ड के लिए आज वो फाइनल खेलने वाली है। और एक्चुअली महिला पहलवान जो फाइनल में पहुंची है, ये पहली महिला पहलवान है भारत की तरफ से। इससे पहले पिछली बार एक्चुअली 2000 जो 20 वाला टोक्यो ओलंपिक था ना, जो 21 में हुआ था, उसमें रवि दहिया गए थे फाइनल में, लेकिन वो सिल्वर मेडल लेके आए थे, गोल्ड तक नहीं पहुंच पाए थे। सो इस बार सिल्वर तो हमारा कंफर्म है ही है, लेकिन गोल्ड के लिए दांव लड़ेगी ज़रूर। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग, और आप लोग अगर सी टी मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो लास्ट बैच ले सकते हैं स्टार आई क्यू एप्लीकेशन पे जाके। पानीपत नगर को किस जिले को दर्जा कब मिला था, मतलब जिले का, तो 1 नवंबर 1989 को मिला था। ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का ठीक रहेगा हमारा। अच्छा, अगर आप एच टेट के एस्पिरेंट हैं तो आपके लिए एक बहुत अच्छी सी खुशखबरी है, वो ये है कि अब हरियाणा के अंदर जो एच टेट है वो उसकी एक्सपायरी डेट नहीं है कुछ रही अब, मतलब वो लाइफ टाइम के लिए वैलिड हो गया है अब आपका, ठीक है ना। तो ये टेस्ट वैलिड है फॉर लाइफ टाइम के लिए, ज़िंदगी भर के लिए, 5 साल 7 साल ऐसा कुछ नहीं है। एक बार आपको टेट क्लियर करना है, टीचर बनने का सपना है तो अच्छे से तैयारी करिएगा। हर साल होता ही है, नवंबर दिसंबर, दिसंबर के दिसंबर में लगभग हो ही जाता है फर्स्ट वीक में ही, या नवंबर लास्ट वीक तक। तो आप अच्छे से तैयारी करिएगा और एक बार में ही जो है ना इसको क्रैक कर दीजिएगा। खैर आगे जाते हैं तो 11 अगस्त साल 2024 को हरियाणा के किस जिले में आयोजित किया जाएगा हाफ मैराथन? हाफ मैराथन 11 अगस्त को आयोजित किया जाएगा हरियाणा के रेवाड़ी के अंदर। हरियाणा के रेवाड़ी में 11 अगस्त को हाफ मैराथन होगा। मुख्यमंत्री श्री नायब सिंह सैनी जो है ना इस कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। 21 किलोमीटर फर्स्ट श्रेणी में जो है ना विजेताओं को मिलेंगे, पहले श्रेणी में 1.21 लाख, दूसरे में 1 लाख, तीसरे में 75, चौथे नंबर पर आएगा 51 और पाँचवें नंबर पर आएगा तो उसको 11,000। 10 किलोमीटर वाली जो श्रेणी है उसमें पहले नंबर पे आने वाले को 1 लाख, दूसरे पे 75,000, तीसरे पे 51, चौथे पे 21 और पांचवें पे भी इसको भी 11,000 दिए जाएंगे। तो हाफ मैराथन है, हाफ मैराथन में हिस्सा लेने के लिए इस क्यूआर कोड को आप स्कैन करके रजिस्टर कर सकते हो। अगर आप दौड़ अच्छी लगाते हो तो आप इसमें हिस्सा ले सकते हो भाई।
अच्छा, हम खेलों से रिलेटेड बात करें ना, तो अभी जैसे मैंने नाम लिया है विनेश फोगाट का, उनका संबंध बलाली से है। तो वैसे ना कुछ गांवों के नाम है वो पर्टिकुलर गेम से रिलेट करते हैं, लाइक बलाली गांव जो ना, बलाली, बलाली को हरियाणा का कुश्ती गांव कहा करते हैं, या महिला कुश्ती के लिए तो स्पेशली ये जो है ना प्रसिद्ध है, महिला कुश्ती के लिए। अच्छा, पुरुषों की कुश्ती के लिए, पुरुष पहलवानी के लिए ज़्यादा प्रसिद्ध कौन सा है? वो है नाहरी। और पिछली बार रवि दहिया यहीं से ही मेडल लेके आए थे, सोनीपत का ये गाँव है नाहरी। इसके अलावा जो है ना वो कुश्ती के लिए, कबड्डी के लिए, एथलीट्स के लिए आ, ये कौन सा प्रसिद्ध है? ये निडानी प्रसिद्ध है, निडानी गांव, निडानी प्रसिद्ध, निडानी जींद का गांव है, ठीक है। वॉलीबॉल के लिए हरियाणा का गांव कौन सा प्रसिद्ध है? तो वॉलीबॉल के लिए हरियाणा का गांव जो है ना वो चोर कारसा है, चोर कारसा, चोर कारसा कहाँ पड़ता है? करनाल के अंदर पड़ता है ये। पर्टिकुलर कबड्डी, कबड्डी के लिए हरियाणा का जो है ना भैणी, भैणी गांव है ये, ठीक है ना, भैणी कुंगड़ गांव ये पड़ता है, इसमें भिवानी जिले के अंदर पड़ता है। इसके अलावा हरियाणा में तीरंदाजी के लिए सबसे प्रसिद्ध गांव कौन सा? वो उमरा है। तीरंदाजी के लिए हैंडबॉल, कुश्ती, कबड्डी के भी गेम बहुत प्रसिद्ध है यहाँ के। इसके अलावा फुटबॉल के लिए हरियाणा का प्रसिद्ध है, वो भी फीमेल फुटबॉल के लिए जो प्रसिद्ध है वो है अलखपुरा, ठीक है ना, अलखपुरा, अलखपुरा गांव कहाँ पड़ता है? ये भिवानी जिले का गांव है। महिला हॉकी के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? महिला हॉकी के लिए आप लोगों को सबको अच्छे से पता होगा शाहबाद, ठीक है ना, रानी रामपाल यहीं की है, कुरुक्षेत्र का है ये, ठीक है। और ओवरऑल हॉकी के लिए वैसे हरियाणा का जो संत नगर है ना, संत नगर, संत नगर सिरसा का है, तो ये भी प्रसिद्ध है। इसके अलावा खो खो के लिए कौन सा गांव प्रसिद्ध है हरियाणा का? तो खो खो के लिए मनाना गांव प्रसिद्ध है, मनाना, ये पानीपत का है मनाना, ठीक है, तो इसको जरूर याद रखना आप लोग। सो ऐसे छोटी छोटी चीज़ें जो होती है ना आपके ये पेपरों में पूछ ली जाती है, तो मतलब लेटेस्ट है, इंपॉर्टेंट भी है, तो आप लोगों को याद जरूर रख लेनी चाहिए ये सारे सवाल, ठीक है। और इसके अलावा हरियाणा का राजकीय खेल कौन सा है? वैसे हरियाणा का राजकीय खेल जो है ना वो है कुश्ती, कुश्ती ये याद रखना आप लोग। और सबसे प्रसिद्ध खेल कुश्ती और कबड्डी हरियाणा के है ही है। और हरियाणा के गांव के खेल कौन से हैं, ग्रामीण खेल कौन से हैं? ग्रामीण खेल हरियाणा में एक तो आता है चुखल, चुखल है, एक हरियाणा में ग्रामीण खेल है जिरना, ठीक है ना, जिरना। एक है जंकी, जंकी, जंकी ये भी हरियाणा का ग्रामीण खेल है। एक पिट्ठू, ये तो खूब खेला होगा आप लोगों ने, ठीक है ना, पिट्ठू ये भी हरियाणा ग्रामीण खेल है। इसके अलावा जो है ना फोरा, फोरा कूदना, ठीक है ना, ये भी खेला होगा। गिल्ली डंडा, ठीक है ना, ये भी ग्रामीण खेल ही है हरियाणा का गिल्ली डंडा, ठीक है ना। इसके अलावा कोकिला, ठीक है ना, कोकिला, तो ये भी हरियाणा का ग्रामीण खेल है। और हरियाणा का सबसे बड़ा खेल का जो अवार्ड है वो कौन सा है? वो भीम अवार्ड है। इसके लिए पाँच लाख रुपए मिलते हैं। एक बार किसी को भीम अवार्ड मिल गया उसको पाँच हज़ार रुपये हर महीने पेंशन के रूप में भी मिलते हैं। इसको राज्यपाल जी के द्वारा जो है ना वो दिया जाता है। और मतलब मुख्यमंत्री वगैरह भी खैर सभी शामिल होते ही हैं। साल 2001 में जो है ना इस भूमि अवार्ड को सबसे पहले स्टार्ट किया गया था।
भीम अवार्ड जो है ना हर साल में ज़्यादा से ज़्यादा कितने दिए जा सकते हैं? एक साल में ज़्यादा से ज़्यादा ग्यारह दिए जा सकते हैं, ठीक है ना। तो और इसके अलावा भीम अवार्ड को देने की सिफारिश कौन करता है? तो देखो ऐसा है, भीम अवार्ड को देने की सिफारिश करेगा राज्य का खेल डिपार्टमेंट करेगा। इसके अलावा वो आ, मतलब कमेटी करेगी जो अर्जुन अवार्ड जो है ना देती है ना, उस वो कमेटी है, उस कमेटी के मेंबर है, वो भी इसकी सिफारिश करते हैं एक्चुअली, ठीक है। हरियाणा में सबसे पहले भीम अवार्ड किसको मिला था? तो हरियाणा में सबसे पहले भीम अवार्ड मिला था गीता गीता को, गीता गीता जुत्सी को। गीता जुत्सी जो है ना वो है गुरुग्राम से संबंधित है, गुरुग्राम, और इनको मिला था ये ये 800 मीटर और 1500 मीटर दौड़ के दौरान। हरियाणा के पहले अर्जुन अवार्डी कौन है वैसे? तो हरियाणा के पहले अर्जुन अवार्डी है पहलवान उदयचंद। पहलवान उदयचंद जो है ना हरियाणा के पहले अर्जुन अवार्डी हैं ये, और ये फतेहाबाद जांडली कला के हैं 1961 के दौरान, ठीक है, उदयचंद। और इसके अलावा राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो है ना हरियाणा में सबसे पहले किसको मिला था? ये राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड सबसे पहले हरियाणा को में मिला था विजेंद्र को, ठीक है ना, ये मिला था विजेंद्र सिंह को। और विजेंद्र सिंह जो है ना ये इनको कब मिला था? साल 2009 के अंदर मिला था। और वैसे किसी भी खेल में सबसे पहले हरियाणा के अंदर गोल्ड मेडल किसने जीता था? तो गोल्ड मेडल जीता था लीला राम ने, ठीक है ना, लीला राम। लीला राम कौन से गेम से संबंधित है? कुश्ती गेम से संबंधित है ये, ठीक है ना। 1958 के जो कॉमनवेल्थ गेम हुए थे ना उसमें गोल्ड मेडल जीता था। और हरियाणा के अंदर जो केसरी है, हरियाणा केस मतलब हरियाणा केसरी नहीं कहूँगा, भारत केसरी पर हरियाणा के लोग, हरियाणा के पर्सन को मिला, उनका नाम मास्टर चंदगी राम है। ये क्वेश्चन कई बार एचएसएससी ने पूछ लिया है, तो थोड़ा याद रखना। मास्टर चंदगी राम जो है ना इनको भारत केसरी के रूप में सम्मानित किया गया था। और महिला कौन थी वैसे? आ, महिला के रूप में याद रखना सोनिका थी, ठीक है ना, सोनिका कालीरामना इनका नाम था, ठीक है। हरियाणा हरिकेन किसे कहते हैं आप? हरियाणा हरिकेन, हरियाणा का तूफान कह दो वैसे, इनका नाम कपिल देव है। ये क्वेश्चन भी पेपरों में वैसे कई बार पूछा गया है, ठीक है। हरियाणा में नई खेल नीति चल रही है आजकल, वो कब लागू हुई थी? वो लागू हुई थी बारह जनवरी, बारह जनवरी 2015 को हरियाणा में नई खेल नीति लागू हुई थी। ऐसे बहुत सारे सवाल है, ऐसे तो निकलते जाएंगे चलते जाएंगे, ठीक है ना, तो थोड़ा इनको सबको आप लोग जरूर याद कर लेना आप लोग, ठीक है। वैसे मैं एक भीम अवार्ड से एक बात और बताता हूँ, भीम अवार्ड जो मिलता है ना वो एक्चुअली चार मेन कैटेगरी में मिलता है। जैसे कि एक तो होता है व्यक्तिगत स्पर्धाएं होती है, मतलब कोई इंडिविजुअली गेम मेडल लेता है तो उस वो पांच लोग सिलेक्ट किए जाते हैं साल में। एक टीम इवेंट में जो है ना वो साल में तीन लोग सिलेक्ट करते हैं। एक पैरालंपिक खिलाड़ी भी लेते हैं, वो दो लेते हैं। मानसिक रूप से जो बाधित खिलाड़ी होते हैं ना वो सालाना एक लेते हैं। ऐसे करके टोटल ग्यारह खिलाड़ी है ना वो लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो इसको जरूर याद रख लेना है आप लोगों को। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, और अगला जो सवाल है हमारे पास में वो कौन सा रहेगा। अच्छा आगे थोड़े ना क्वेश्चन नहीं बनाए मैंने, अलग से हैं, आपको सीधे पढ़ा देता हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन पेपर में सभी आने वाले ही हैं। ऑफिशियल डेटा है सरकार का कि हरियाणा के अंदर पेंशन कितनी मिलती है हर साल। हरियाणा के अंदर हर साल नहीं, सॉरी हर महीने बुढ़ापा पेंशन या सामाजिक पेंशन तीन तीन हज़ार मिलती है पर डेटा ये कहता है कि तीस पॉइंट छः नौ लाख सामाजिक सुरक्षा पेंशन लाभार्थियों को हरियाणा परिवार पहचान पत्र के माध्यम से घर बैठे ही कुल ग्यारह जीरो चालीस करोड़ रुपए पेंशन हरियाणा सरकार के द्वारा दी जा रही है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अलावा एमएसपी पे सरकार कह रही है कि हम सारी की सारी फसलें ही अब लेने वाले हैं और एक पॉइंट एक दो लाख करोड़ की राशि जो है ना मिली है एमएसपी के अंतर्गत किसानों को। म्हारा गांव जगमग गांव योजना में 24 घंटे बिजली, इसमें साढ़े नौ लाख गरीब परिवारों को अब मिनिमम मासिक चार्ज जो होता है एमएमसी है वो अब खत्म हो गया। मतलब अब अगर आप जितनी बिजली यूज करोगे उतना ही आपको बिल आएगा, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट है। वैसे म्हारा गांव जगमग गांव योजना के तहत हरियाणा में टोटल गांव कितने हैं बता सकते हो आप लोग? मैंने अभी रिसेंटली बजट वाला एक सेशन लिया था एमसीक्यू वाला, उसमें मैंने एक सवाल पढ़ाया था ये वाला, तो पूछ रहा हूँ। हर घर में नल द्वारा जल, इसमें इकतालीस सौ उनचास करोड़ की लागत से चौबीस हजार एक सौ सत्तर किलोमीटर लंबी पेयजल लाइन पाइपलाइन है वो बिछाई जा चुकी है हरियाणा में। इसके अलावा पिछले 10 सालों में चालीस हजार करोड़ की लागत से 1350 किलोमीटर लंबे नेशनल हाईवे का निर्माण हुआ है हरियाणा के अंदर। इसके अलावा हरियाणा के अंदर पंचायतों को शिक्षित और समर्थ बनाने के लिए साल 2014 से 24 के दौरान गांवों के विकास के लिए इक्कीस दो सौ नवासी पॉइंट पैंतीस करोड़ रुपए की राशि जो है ना वो अभी स्वीकृत की गई है, तो गांवों को डेवलपमेंट करने के लिए। और इसके बाद में जो है ना वो है छः, दो हज़ार चौदह में प्रदेश में मात्र छः मेडिकल कॉलेज थे, लेकिन 2024 में ये टोटल 15 मेडिकल कॉलेज हो चुके हैं ये। और हैप्पी कार्ड, हैप्पी कार्ड में एक हज़ार किलोमीटर तक फ्री सफ़र कर सकेंगे, तो चौरासी लाख व्यक्तियों को एक हज़ार किलोमीटर तक का फ्री सफ़र है वो करवाया जाएगा। पंचायतों को शिक्षित कर रही है हरियाणा सरकार, इनके लिए तो मैंने अभी बता ही दिया है आपके लिए ये वाली चीज़ें। तो पंचायत संस्थान में महिलाओं के लिए 50% आरक्षण कर दिया, सर्वसम्मति से चुनाव होने पे पंचायत को प्रोत्साहन दिए जाते हैं। और प्रदेश के इतिहास में पहली बार ही हुआ था कि पढ़ी लिखी पंचायत चुनी गई थी। पुरुषों का मैट्रिक और महिलाओं का आठवीं पास होना इसके लिए ज़रूरी है हरियाणा में। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा चुका है वैसे पहले। इसके अलावा हरियाणा के अंदर हर बेटी की, श्रमिकों की बेटी की शादी के शगुन के रूप में जो है ना वो एक लाख रुपए तक का शगुन मिलता है। और एक लाख अड़तीस हज़ार चार सौ सैंतालीस श्रमिक परिवारों को छः सौ बहत्तर करोड़ रुपए की शगुन राशि उनके बैंक अकाउंट में मिली है। एक लाख अस्सी हज़ार से कम आय वाले पैंतालीस लाख परिवारों को बेटी को भी शगुन दिया गया है हरियाणा सरकार की तरफ से। इसके अलावा हर जिले में मेडिकल कॉलेज भी 2014 में हरियाणा में टोटल छः मेडिकल कॉलेज थे, अब हो गए हैं पंद्रह। और एमबीबीएस की सीटों की संख्या 700 से बढ़ के इक्कीस सौ पिचासी हो चुकी है। पीजी की सीटें दो सौ नवासी से बढ़ के जो है ना वो एक जीरो जीरो छः हो चुकी है, ठीक है ना। तो ये याद कर लेना आप लोग। ये जो था ना वो है सेवन नाइन आपका उन्यासी वाला, ठीक है ना, और ये है नवासी। अच्छा, रेवाड़ी के अंदर एम्स भी जल्द ही तैयार हो जाएगा, इसकी इसकी न्यू भी झज्जर बाढ़सा में तो चल ही रहा है। हैप्पी कार्ड वाला मैंने बता दिया, परिवार के हर सदस्यों को फ्री यात्रा करने का सुविधा मिलती है ये। हरियाणा में वैसे ना सिख गुरुद्वारा प्रबंधन अधिनियम 2014 है ना, उसको चेंज किया जा रहा है और इसके तहत जो है ना एक कानूनी प्रक्रिया देना है जिसके तहत गुरुद्वारे तथा उन, उनके उचित उपयोग, प्रशासन, नियंत्रण और वित्तीय प्रबंधन सुधार के लिए हरियाणा के सिखों के विशेष नियंत्रण में लाया जा सके। ये अधिनियम क्या कहता है, ऐतिहासिक गुरुद्वारे जो 20 लाख रुपए से अधिक या इससे कम आय वाले गुरुद्वारे हैं उनके लिए प्रबंधन के लिए एक, एक, एक अलग से न्यायिक इकाई होगी उनको चलाने के लिए, और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति का प्रावधान जो है ना उसके अंदर शामिल किया जाएगा। तो एक अलग जो है ना कमेटी बनाई जाएगी हरियाणा के गुरुद्वारों को नियंत्रण में रखने के लिए, जिनकी 20 लाख रुपए से ज़्यादा है तो भी कंट्रोल ज़रूरी है, कम है तो भी उनको चलाने के लिए कंट्रोल ज़रूरी है ये, ठीक है। चलो सर, इसी के अलावा अगला सवाल है कि एशिया की सबसे बड़ी मंडी सेब मंडी पहले चरण के निर्माण कार्य जो है ना इसका उद्घाटन कहाँ किया है, किसने किया है? तो ये किया है हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी इसका ठीक है। चलिए जी, इसी के साथ में ये सेशन समाप्त होता है। ये सेब मंडी वैसे पंचकुला पिंजौर में है, ठीक है। और आपके लिए सवाल है कि मीरा साहब का मकबरा हरियाणा के किस नगर में है, बताइए इसके बारे में विस्तार से। कल फिर हाजिर होता हूँ लेटेस्ट अपडेट के साथ में। Thank you so much.